तो यह second quadrant में जो है उसके देखो उसके कौन कौन से axis है यह y positive z positive बट x जो है वो negative है तो इसलिए second quadrant में x negative होगा बाकी दोनो positive तो मतलब अगर यह picture आपको clear हो गया ना तो कोई साभी आप बता दोगे कि कौन से quadrant में कौन सा positive कौन सा negative होगा ठीक है चलते है third quadrant third मतलब यह पीछे व तरफ है इस वाली जगवे पीछे वाला कमड़ ठीक है यहां पर जो बंदा खड़ा रहेगा वह हमें कैसे दिखेगा वह यहां से दिखेगा नहीं उसको मैं यह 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 तो यह जो बंदा है इसके लिए आप देखो इसके लिए y नेगेटिव रहेगा, x भी नेगेटिव रहेगा, सिरफ z पॉजटिव रहेगा, तो वही हो रहा है, x, y नेगेटिव, सिरफ z पॉजटिव, जो फॉर्थ पॉजटिव पे लिए, फॉर्थ है अपना ये वाला पॉजटिव है जेट भी पॉजटिव है तो सिरफ वाई नेगिटिव है तो फर्स्ट फ्लोर के तो सारे कमडे हमने कर लिये हैं कवर ठीक है अब चले ग्राउंड फ्लोर पे मेरा क्वादरिंट होगा अचा एक चीज ओर क्वादरिंट गोलने के हमारी आदत हो गई है क्यूपटर से अधर अधरिनड दी है इसहां पर यह क्या है यह है यह है और फॉर्स्टॉ sieht घरद फॉर्द और अब हम बात करने वाले फिफ्थ ओक्टेंट की है तो फिफ्थ ओक्टेंट कौन सा